जैसा कि हम आप से कांस के बाद पहले दिन से ही कहते आ रहे हैं कि हिना खान कांस के बाद अलग-अलग जगाहों पर घूमने के साथ साथ शूटिंग भी कर रही है वेल उमीद तो ये थी कि हिना खान विक्रम भट की अपकमिंग फिल्म के लिए शूट कर रही होगी लेकिन पता चला है कि हिना खान अपनी दूसरी अपकमिंग फिल्म के लिए शूट कर रही थी इस फिल्म की शूटिंग के बाद ही हीना कान विक्रम भट की फिल्म शूट करेंगी जी हाँ आप लोगों को बता दे कि कान्स के बाद हीना एक ऐसी फिल्म में नजर आने वाली है जिसमें कपल में से एक को हो जाती है ला इलाज बिमारी जिसके बाद वो कपल एक wish list बनाता है और अपनी जिंदगी के कुछ पलों को खुलकर जीने के लिए वो अपनी wish list को पूरा करता है बता दे कि इस फिल्म का नाम भी wish list ही है जब हिना कान से इस फिल्म पर बात की गई तो हिना ने इस फिल्म पर बोलते हुए कहा कि ये एक बहुत टाचिंग फिल्म है जो कि बहुत स्ट्रॉंग मेसिज देने वाली है हीना कान ने कहा कि उन्हें ट्रावलिंग करना गूनना फिरना बहुत पसंद है और इस फिल्म की शूटिंग यूरोप में अलग-अलग लोकेशन्स पर हो रही है इसलिए ये फिल्म हीना खान के लिए एक ट्रीट है वेल हीना आपके लिए ही नहीं बलकि आपके फांस के लिए भी विश लिस्ट एक ट्रीट होने वाली है क्योंकि उनकी विश लिस्ट में भी सबसे पहले हीना खान ही आती है The Final Cut Entertainment Desk